रिम डिफेंस अकेडमी की अनुभावी टीम के साथ अपनी तयारी को बैतर बनाने के लिए अभी डाउनलोड करें प्ले स्टोर से रिम डिफेंस अकेडमी एप डिजिटल प्लेटफोर्म को आपका हार्दिक स्वागे था पहला क्यूशन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों पहला क That is also a similar keς झ्रेट पर बातने आगी फेले साथ नकिसर पर दोस्तों आपको क्या दे र्क है ऍ vibrant got演 chem whose ऑन में राजदानी ए राजदानी तो पहले तो किसकी इस राजदानी उन् है था यंक को दरे वे तो नमर 2 हो ऑकी स्क्रीन था काला मोती के नाम से जाने जाता है, मतलब काला मोती के नाम से क्या जाना जाता है, मतलब काला मोती के नाम से क्या जाना जाता है, मतलब काला मोती के नाम से क्या जाना जाता है, मतलब काला मोती के नाम से क्या जाना जाता है, तो मैं आपको बता देता हूं कि काला मोती के नाम स पहले वोस्य का खाली जाताया है, पहले ओर दोस्तों, निम्स चीह देखेगा ओर रहिए दोस्तों आशिटे, futuresDoor सीह, पहले जाताया है, सपच्वे मशदूर कता है, कि हाली हूं को बिल मशद बनाचाली मोख हैं? इनमें से कोई नहीं तो मेरे पहरे दोस्तों गंग तोग है वो किसकी राजदानी है सिक्किम की राजदानी क्या दोस्तों गंटोग तो इसका right answer के आएगा ऑगले QYosan का ओर अपन चलते,rem next QYosan आपकी स्क्रीन पर ले के आ रहर हूं, Чाए मुक्यता पाई जाती है , क्या पुछाए पई दोस्तों चाए है वो मुक्यता पाई जाती है दोस्तो सह Compare Serum मेदा संप जनारी नदी किनारे उकजाओं मेदानों में पाडि दलानों में या इन में से कोई नहीए, चाय मुख्य तोस्तो किनारे चाह करोडी दलानों में पाई जाती है ओपशन इस इसके लिए ले के लिए दोस्तो ओडमार्टों कहा ह्तान वै, लोग सभा को कॄंग पांच वर्ष की आblesी पुरा होने से बंद कर सकता है समझना जान से लोकसभा को कौन पांच वर्ज की अवधी पूरा होने से पहले बंग कर सकता है परदानमंतरी राश्ट्य वत्ति अपने वीवेक से या राश्ट्य पboys परदानमंतरी ऑनिमोदन पर इनमे से कोई ने जान से देखो इस क्यूशन को लोग सबा को कों प्वांच वर्ष की आवधी अवधी पूरा होने से पहले बंग कर सकता दोस्तों राजे सबा कभी बंग नहीं होती लेकिन लोग सबा है वो राष्ट्य पुति प्रदान्मंतरी के अनमोदन पर क्या कर सकता ब बिल्कुल राइट आईएगा अगले क्यूशन के ओर आई एम ए इस्थित है दोस्तों इंडियन मिलिटरी अकेडमी कहा इस्थित है दिली मुंबई देरादून या इनमे से कोई नहीं प्यारे दोस्तों तो आप इसको देखो द्यांसे आई एम ए है वो देरादून में बगीचो का सहर कहा जाता है बगीचो का सहर कहा जाता है बगीचो का सहर कहा जाता है बैंगलोर सिरी नगर गोवाटी या सिलों तो मेरे प्यारे दोस्तों बगीचो का सहर है वो किसको कहा जाता है बैंगलोर को कहा जाता है जो कौन से उप्शन में है पहला उप्शन इसका पूछा गया दोस्तों के स्वाननद वारती माभीर स्वामी पासर्वनाथ या इनमें से कोई नहीं तो मेरे प्यारे दोस्तों जैन द्रम का संस्वामी ओप्षन भी बिल्कुल राइट आंपर है जब चंदर्मा पर्थवी और सूरियों के बीच में आ जाता है जब चंदर्मा पर्थवी और सूरियों के बीच में आ जाता है तो उसमें किस प्रकार का गहर्ण होता है दोस्तों मतलब जब चंदर्मा पर्थवी और सूरिय के बीच में आ जाता है तो चंदर गरंड, सूर्य गरंड, पर्थवी गरंड या क्या है? इन में से कोई नहीं. तो मेरे प्यारे दोस्तों, जब चंदरमा पर्थवी और सूर्य के बीच में आ जाता है, तो सूर्य गरंड ओप्शन भी बिल्कुल राइट आंशन दोस्तों. तो चलिएगा अगले क्य तो दोस्तों, तो दोस्तों, असम की राजदानी क्या है? दिस्पुर जो कौन से ओप्शन में, तीसरा ओप्शन इस क्यूशन का बिल्कुल राइट आंशर है. आईएगा नेक्स तूशन पर क्या कह रहा है? दोस्तों, देखो द्यान से. महराष्ट्रा के किस इस्थान पर अर उर्जा का येंदर है? तारापूर, पूण ए मुंभय और नादपूर, तो मेरे प्यार दोस्तों, महराष्ट्रा के कह Kabar साफर है? तारापूर में क्या है? पर्मान उर्जा का केंदर है. आईएगा नेक्स्त नंवर की स्वारो राज सभा करते हैं अगर लोग्सभा का आगेगा अगले कूशन पर दोस्तों हुज कों अपने आंगों को फीर को फिर से उगा सकता तो मैं आपको बता देता हूं दोस्तों कि चिबकली जो होती है वह अपने अंगों को दुबारा उगा सकती है तो कौन से ओप्शन में दोस्तों तीसरा ओप्शन इसका बिलकुर राइट आंचुर है आएगा नेक्स्ट कुछन कि अपन बात करते तो यह वीर्ता का सरवच पुरुष्कार कोोट पी डोस्तों कॉनCos Przy request का सरवच पूरुष्कार आप से पूछा मेरे जोस्तों जत एप 15 तो यह 15 कुमसन आपके जिखके séries दोस्तों मतलब जिक्के और जनरल साइंच है वो 10-12 मिनिट में पूरी कर सकते हो यदि आता है तो आता और नहीं आता तो नहीं आता दोस्तों आईएगा अगले क्यूशन के अपन बात करते हैं क्यूशन नंबर तोड़ा देजिए थर्मामेटर में क्या चीज है वो ताप को दरसाती है सिसा पारा चांदी या इन में से कोई नहीं तो दोस्तों थर्मामेटर में पारा है वो ताप को क्या करते है दरसाती है आईएगा अगले क्यूशन के अपन बात करते हैं क्यूशन नंबर 17 इन में से कौन सा विधूत का उत्पादग है विधूत का उत्पादग ह आप से पूछा है दोस्तों जनरेटर, गेलवोनिमेटर, इमेमेटर या इन में से कोई नहीं तो आपको विदूत का उतपादग इस ओप्शन के इस आप से क्या दिखा दोस्तों जनरेटर जो कौन से ओप्शन में पहला एक दम राइट आंसर है आईए गाले क्यों चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट्smנ्ज क कुर्चर सम्वंदित अ मतलब कैचल इस हैं मद्वमकि पालन से मचली पालन से या लां कत या रेसमẩ किट्षे तो दोस्तों आपको पतावर्ण चूह więks अमुकमन क्यों आप पतान चेहित वूह मद्दूमकृ पालन से आपको डूठतने acknowledgement को लाल कर देते हैं अमल वह होते हैं जो नीले को क्या कर देते हैं लाल कर देते हैं दोस्तों तो आप देख सकते हो कौन से उप्शन में है तो पहला उप्शन वहां एकदम सही आंप पर होगा इसका कि नीले लिकमस को क्या कर देते हैं लाल कर देते हैं और चार्ड होते हैं व सबसे मजबूत सबसे कठोर परदार किया है दोस्तों हीरा जो आप देख सकते इसकी कौन से उप्शन में है तो सी उप्शन इसका बिल्कुल राइट आंपर है नेक्स्टों क Auswption 21 सब provision 21 ने खेचि नेृथ लॉरेंस ने रो नाल्ड या फ्लैंविंग निया है इनमें नेहिए तो दोस्तों पींशन में ने को मैसा हं ठीटर की टार wal मेंसे भी कहत्षज की शुरैब्स हे राइट अर नेस्चफ की ओप्स्न राइट नी तोस्तों कोनसा न के लाल रखकनी का यह प्रभावित होती है दोस्तों नेक्स्ट क्यूसन प्याइगा क्यूसन नमर तेज़ पोधो और जीवों में सबसे मुख्य अंतर क्या दोस्तों क्या पूचा है वोद्धी का चलने फिरने का पाचन का यह समास का तो दोस्तों आपको सीधा सीधा इस जलने में साइप गयस है जलने में कौन सी गैस है तो तो आपको पता हो नचे कि जलने में और जुशन पर नमर चबीश जील के पानी की उपरी सत्य जमने वाड़ी है तो उसकी तली के पानी का ताफमान याद रखना हमेसा इसलिए उसमें मचली है वो जीवित रहती है दोस्तों कि उपर वाले तली प पर क्या सत्य जमने वाड़ी होती है बलकि नीचे जो उसका रहता है वो चार डिग्री सेंटिग्रेट रहता है जो ओप्शन सी में है आई एक आगले क्यूशन के अपन बात करें क्यूशन नमर 27 देखो हरे पेड पोदों के लिए मुख्यत है कौन सा बाग बोजन बनाता है जड तना पतियां या इनमे से कोई नीचे तो दोस्तो इसका आंसुर आपको पता होना चाहिए कि हरे पेड को दोग लिए पतिया है वो उनके बोजन का निर्मान करते है आई अगले क्यूशन की ऑपन बात करते है तो दोस्तों क्यूशन नमर 28 निचे उन सी गटक रासाइन पर परवाव डालता है पहला है किर्या में हिस्सा लेने वाले परदातों गड़ता पर अनुगटक की उपस्तति पर तापमान पर उरुपियूग सभी पर तो मेरे प्यार दोस्तों इस क्यूशन का जो आंसुराएगा वह सभी सभी पर परवाव डालता है आए ऑगा तो मेरे प्यारे दोस्तों ग्रिन हाउस परभाव का मुख्य है Carbon Dye Oxide अब अपन चलते है नेक्स्त क्यूस्ट्स दोस्तों 30 क्यूस्ट्स हो गया अब बात करते हैं तो चलिए गा 31 क्यूस्ट्स आपको एक स्क्रिन पर लेके आगा हूँ समझन अच्छे से और फिर इसका अंशर आपको बता रहा है तो 1225 इसका होता दोस्तों 35 यह आपको पतावना चीए और गुनंचास सीदा ही लिखना है क्यों लिखना है जल्दी बाजी में साथ ने लिखें साथ कभ लिखते जब इसके ऊपर रूट होता तो अपन कितना लिखते साथ लिखते दोस्तों अभी इसके ऊपर कोई रूट नह है इसलिए आप जल्दी बाजी नहीं करें और आंसर सही करें मतलब है 1225 के ही उपर only root आ रहा है गुनंचास के ऊपर कोई रूट नहीं आ रहा है तो मेरे पैर दोस्तों 1225 होता 35 और गुनंचास सीदे सीदे लिख दो क्या इनको अपन काट सकते हाजी काट सकते कितने से काट सकते हैं साथ से काटो साथ पांच 35 और साथ साथ गुनंचास तो इस परकार इस क्यूशन का जो राइट आए आनसर आगा जो तो वो पांच बटा साथ होगा समझ गयोंगे जल्दी बाजी में गलतने करें यदि ये क्यूशन ऐसे होता कि 1225 बटे में गुनंचास और इन दो पर रूट लगा हो ये दोनों एक ही चीज़ दोस्तों समझ रहां ग्यां से इस क्यूशन के लावव मां आपको समझाने की कोशिस करना हो ये क्यूशनर ये क्यूशन दोनों एक ही चीज़ बस इनकी टाइप जो लिखने के वो अलग लग लगए 1225 किसका स्क्वार होता दोस चलते हैं पर नेक्स्ट क्यूशन के और दोस्तों क्यूशन नंबर 32 देखना है क्या पूशन नंबर 32 में आप से क्या पूच्छा है क्या कहना चारा देख लो 32 पहले समझो इसको अच्छे से एक 140 मिटर लंगी रेल गाड़ी एक खंबे को 12 सेकेंड में पार कर जाती है और 20 चाल बताओं और सीधा सफीदा आपको यह भी बताऊना चीज दोस्तों की रेल गाडे की चाल होती है इसमें पूरा समझा देता लेग ओतेती है एक अपो चाल एक होती है दूरी और एक होता है समय अपिशीन जो आपकी ष्क्रीन पर चल रहा है वह कर सकते हैं देख लो ग और आपको पता है कि चाल बराबर क्या होता है दूरी बटा समय होता है अब इसको समझना पचिछे ए त्रेन में दोस्तों ट्रेन का क्यूसन आता है तो इसमें जो चाल आती है वो किलोमेटर पर ती गंटा में आती है और इसमें जो दूरी आती है वो दोस्तों मिटर में आती है और समय जो आता है वो सेकेंड में आता है अब आप समझने की कोशिज करना हमें इस कुछा है चाल पूछी है क्या पूछी है चाल और चाल बराबर क्या होता है दूरी बटा समय अब प्यारे दोस्तों जब वो रेल यह पिर डाट सब्छ दो बीजिए पुछ नकिसी तो बीजिए एंग पः। जो मतलब है तो लेंग आल यह में से सब्सक्राइटे कर दोर सकते हैं अब हम अब अब इस लीकषा स Suppose बोलो कर सकते है नहीं हां कर सकते है इसमें बाग दे लो बाग दे लो चार का दे लो चलो चार का देते हो तो चार तीया बारा और चार का इसमें देंगे तो चार तीया बारा दोस्तो चार पांच वीस यह आएगा 35 बटा थी अब आपके दिमाग में चल रहा होगा कि सर ओप्सन तो इसमें ही नहीं कौन तो प्यारे दोस्तों यह जो आ रही है यह किसमें आ रही है बोलो यह आ रही है वो मिटर परती सेकंड में यह किसमें आ रही है मिटर परती सेकंड में अब आपको यह चीज पतावना चाहिए क्या यदी चाल तो पिके साथ ही आप कोई चीजे समझ नहीं, यदी चाल मिटर परतीसेकिंड में है, और इसको किलो मिटर परती गंटा में बदलना है, तो दोस्तों, 18 बटे 5 से गुणा करना है, द्यान रखना है, यह समझा दूंगा, 18 बटे 5 से रहे कहां से आ हैं, बस आपको य जाहंब भीटिस घाल करण 980 to 15-15 उदार न कर अडिया चाल 192 12 5 1 5EO 5 बातने ज्राख तर्थ तीन से कुषन से कुणा है तो किना है पर आफ हूर मैका था Plan जो अटिसम खत शैकी सिथैगा था मैंशन जाल 16 बार यंट्हां मैशन जो कौन से option में है, तो दूसरा option इसका right answer है, कितना 22 km परती गंटा है, इन पूरी चीजों कि आप screen shot ले ले, ध्यान क्या क्या रखना है, चाल बराबर दूरी बठा समय होता है, और चाल ट्रेन में km परती गंटा में आती है, दूरी किसमें आती है, दोस्तों, दूरी है, वो म बदलना है, तो 18.5 में, और 5.5 में आता है, आगले क्यूसर दोस्तों, क्यूसर नंबर 33 आपकी screen पर ले गया रहा है, क्या रहा है 33 नंबर क्यूसर रहा रहा है, समझना है, और यूसका अंसर बदाओ, एक वर्गाकार खेत का परिमाप वो 240 में है, एक वर्गार खेत है दोस तो इसका परिमा आपको कितना दे रख है, 240 दे रख है, तो इसका जचेतर फल क्या होगा? अब वरग के बारे में थोड़ा सा बता जिता हूं आपको दोस्तों वरग का छेतरफल एरिया अफ इस्पायर आपको पूछा जाता है वरग का छेतरफल यदी आपसे पूछा जाए तो इसका फोर्मुला क्या होता है बुजा इस्पायर यदी वरग का छेतरफल पूछा जात याँ पुपता होना छाहिए दोस्तों कि ये ज्यांसाने कि वरग का कोई भी क्यूशनकि याड का क्यू հीहल से ना है यहां के प्लाइध एक चत्रचो ठीक यह और ग। वरगा राक्रफ भी रखेट का है कि जहा है?ард डेंडरों 22020 онषयव मतलव तो इसमें कितनी बार बुजा गई देखों यहां गई यहां गई यहां गई यहां गई तो टोटल 246 इसमें चार बार आगई दोस्तों इसमें 4 का बाग देए तो यह कितना गई 60 मतलब क्या हुआ वरग कि बुजा गई 60 यह वरग का परिमाप क्या होता है दोस्तों चार गुणा बुजा होता है वरग का परिमाप होता है वो चार गुणा बुजा होता है जिसका मान आपको 240 दे रखा है क्या मैं चार से काट सेता हूं कितनी बार 60 बार तो आपकी वरग की बुजा गई 60 हमें क्या पूचा थेतर फ कर दो चलते हैं बड़े किष्छी के स्क्राइब liघ । कर दो संख्यों के विछे के चीपरम एवli संख्या में है या दूसर संख्या संख्या बढ़ा है हैं औप्संसे करना तो औप्संसे भी कर सकते हैं तो संख्यां के विद्कृमों का योग दोस्तों कितना दे रखा गासा है साथ बटा पटा चोबिश दे रखा है यदि एक संख्या चै है तो दूसरी संख्या ग्या पहर अब इसको सीधे वीड़ें से कर लो उप्सं नहीं कर तो तो वैसे कर लो आपकी इक्षा है जएसे भी आप करो बरोब देखो मालो मैं एक संख्या मानता हूं एक लाट मान गें ऐप और एक संख्या उपको 6 है यह को शुब बुटेशा के cambiar है तो शुबिस में है बूत कुछ नुटेशऑ नहीं में है। 14 में नहीं से दाइसेश चूबिस ना युटल क मैं है। किसमें तो कुछ करना ही नहीं पड़ा, इसमें तो कहीं कुछ करना ही पड़ा, सीधा सीधा इस्का आणसरा लागया है, जो कितना happy कोई बहुत थो भी पोड़ा अराम से आपू सकते दो समय आप पोड़ेंगें लेच आप कुछा का तो वही जिह थे जो राई यह गाले अगले क्मृa Connect T जीचा कुंचन नबर 35 जिसमें आप है आप से कुछ नहीं कुछ नहीं पूछा पर क्यूशन परकान झाली स्क्रीकां पर तर देख शेयर। बड़ने वर कुछ संधने को शुक्षार्वारा ख़िए को कंच से कम तीन स्क्रीश याद होनिया चाहिए। वर धन्यवाद थे सब्गिए टंप आपैपड्न कान डिखै। तो यह देखो next question आपकी screen पर आगया दोस्तों समझो इसको और फिर इसका answer लगाओ क्या है एक motorcycle 7000 में खरीदी गई है एक motorcycle है दोस्तों वो कितने में खरीदी 7000 में खरीदी है और इसको 10% लाब पर बेचा गया है तो इसका विक्रे मुले क्या होगा तो मेरे प्यार दोस्तों 7000 दस परसेंट लाब पर बेचेंगे तो 110 बटे में किना आएगा सो क्या में दोनों 0 से काट सकता हूं हाँ जी 700 को 11 से कुणा करें तो 1177 कितना जाएगा 7700 जो कौन से option में है दूसरा option इसका बिल्कुल राइठांच बिल्कुल 7700 चलते एंगले क्यूशन के और दोस्तों क्यूशन नंबर 37 को समझना यह लो नेक्स्ट कुशन आपकी स्क्रीन पर आगे देखो आठ संख्याओं का ओस्त कितना है 21 है यदी सभी संख्याओं को आठ से गुनागरे आठ संख्याओं आपको दे रखे जिनका ओस्त कितना है 21 है और आगे यदी सभी संख्याओं को कितने से गुनागरे आठ से गु कुछ जोडने के लिए का जाए या कुछ गटाने के लिए का जाए या बाग करने के लिए गुणा करने के लिए तो यह परकिरिया डायरेक्ट उसके ओसत के साथ करने यह चीज आपको याद रहें यदि परतेक संख्या में कुछ जोडने गटाने गुणा करने या भाग करने लिए ओस्षेश सेहने, कुन दोशत करनी है। और शों देखो दोस्तिं, न फिरह 8 संख्या हैं और उणका वस्षत कीटनार है। 21 अब क्या रहे हैं, पर तेख संख्या में 8 से गुण जूणा करनारं तो आपको शीधे उनकी वस्षत से गुणा और कुछ नहीं जरना तो 8 से गुणा घरद हो तो किना जाएगा 168 इसका राइट आंस्वर होगा जो कौन से में सी ओप्सन बिल्कुल राइट होगा चलें दोस्तों अगले क्यूशन की अपन बात करते हैं तो क्यूशन नंबर 38 देखो अधियर नंबर क्यूशन आपकी स्क्रीन पर लेके आ रहा हूं यह लो 38 देखो आपकी स्क्रीन पर आगे समझना इसको ध्यान से डेविड ने एक बैंक से चैजार रुपे तीन वरस के लिए उदार लिए उसे 12 पर तिसत वारसिक दर से साधान ब्याज पर अदा करना पड़ा तो बताओ तीन साल के बाद में उसे कितनी रासी अदा करनी होगी मतलब 36000 रुपे तीन परसेंट की दर से उदार लिए कितने वर्स के लिए तीन साल बाद में उसे कितने रासी वापस अदा करनी होगी सिदा सा ऐसमें ब्याज निकल सकते हैं साधान ब्याज क्या होता दोस्तों यह मैंने आपको संझाए च्छे से साधान ब्याज क्या होता है मोलदन गुणा समय गुणा दर और बटे में क्या होता है 100 यह होता है मूल्दन गुणा समय गुणा दर और बटे में क्या होता है 100 जहां पे मूल्दन कितना यह देखो मूल्दन कितना पैर दोस्तों तो 6000 दर कितनी 12 परसेंट और समय कितना 3 परसेंट बटे में कितना दोस्तों 100 क्या मैं दोन जिरो से काड़ सकता हूं, हाजी काड़ सकते हैं, 12 को 6 से गुणा गरेंगे, और फिर उसको 3 से, या 12 तिया 36, 36 को 6 से गुणा गरेंगे, तो 216, मतलब प्यार दोस्तो, 260 हाएगा, अब 260 हाएगा, और आपने लगबगने 260 के, अब देखो दोस्तो, 260 पर अंसर गलत हो जाएगा 260 पर अपन टिक करेंगे, तो इसका अंसर क्या हो जाएगा, दोस्तो, गलत होगा, ये गलत क्यों होगा, ये चीज़ आपको समझ लिए, 260 दोस्तो ब्याज देगा, हमें ब्याज नहीं पूछा, हमें क्या पूछा है, तीन साल बाद में उसे कितनी रासी देने होगी, क्या आ है, 260 ब्याज की होगे, तो 8,160 रुपे होगे, 8,160 रुपे जो कौन से उप्शन में आप देख सकते होगा, उप्शन बिल्कुल राइट होगा, चलते हैं दोस्तों, अगले क्यूशन के और अपन क्यूशन नमबर 39, 39 नमबर क्यूशन समझ रहा है, 39 नमबर क्यूशन आपकी 20 तो अगे dोस्तों कि इतना HR 3, stare 4 वो सबसे पहले थो हमें क्या लेना हा, inc开ाल सबसे पहले क्या लेना है, inc तो चोटी से चोटी संख्या है तो मतलब हम सबसे पहले पार्य किस का लाग burger दो पर बारी किसमेदे दी देते हैं दोस्तों दोपाँ देगे thenini तो यहां साथ आएगा यख़रण ओरहे साथ यह वापस अपन दोपाण देंगे साथ यह यहां 21 और यहां यहां आएगा दोस्तों अब आपं तीन का बाग देंगे तो 7 अब किसका 7 का देंगे एका बुणा कर दोस्तों साथी यहीं किस दूने 222 और 222 का डबल 84 मतलब इनका LCHM कितना गया 84 अगया 84 में पहले किसका बाग देना है है साथ का तो 12 बार जाएगा 12 संती 84 और 12 और 5 साथ лекड़ एंगे बार 8 plus अगे 54 किस कंग देना है 21 कितनी बारा जाएगा चार बार जाएगा चार को 13 से गड़ेंगे तो थे दौक 52 दोस्तों उसी परकार 84 में किस कंग देना है और 21 2363 अब इनको अपन जोड सकते हैं अराम से इनको अपन जोड सकते हैं तो 60, 60, 120, 50, 170, 3, 113, 215 तो दोस्तों उपर आएगा एक सो पिचेतर और नीचे गिनाएगा 84 अब आप देख सकते हो यह कौन से option में क्या आपको यह option दिख रहा है हाजी एक सो पिचेतर बटे 84 यह तीसरा option इसका राइट आंसर हो जाएगा बोलो चलिएगा तो नेक्स्ट क्यूसन के अपन बात करते क्यूसन नमबर 40 समझना 40 नमबर क्यूसन आपकी स्क्रीन पर लेका रहा हूं यह लो क्या पूच्छा एगदम इजी सा क्यूसन है अरब 25 परतिसत को बिन में बदलना है तो परतिसत जब आपन अटाते हैं तो नीचे कितना लिखते हैं सो लिखते है यह 25 परसेंट की फ्रेक्शन कितनी होती है एक बटा 4 होती है तो 25 एकम 25 और 25 और 200 तो दोस्तों किना आएगा एक बटा 4 एक बटा 4 इसका राइट आंसर है जो कौन से उप kirakashara NE Labs मान ग्यात करना किसका अक्सक बटार्ड को यह बराबर की जगे है संमवानुपात भी आसकता है तो इसको पन कैसे सरय करते हैं जो थो ँऐ आर्वाले अंद्र वाले सो बीड़ा करते हैं जो अफार वाले से घुना करते हैं और भाहर वाले से इसकरते हैं तो यह âyो को इससे गुणा गरना है और इसको इससे गुणा गरना है तो 3 तो klai क्या गुणा 60 क्या thorny यदु बेराबर के दौन्यों तरफ सभी संखें गुणा में हैं तो आफस में काट सकते हैं त्टे एकंव टीन 3 से गटेगा एक बार और 3 से यह कितनी बार कटेगा दोस्तों 13 तिया गुंचालिस और 13 साथ कितना हो जाएगा कि कानमा तो इस परकार इस क्यूशन का जो राइट अंसर होगा 91 जो कौन से उप्शन में है चोथा उप्शन राइट होगा चलें अगले क्यूशन की और अपन चलते हैं क्यूशन नंबर 22 देखो क्यूशन नंबर 22 आपकी स्क्रीन पर लेकर आ रहा हूं दोस्तों यह लो क्या पूछ आप से पीचेतर 45 और 18 का स्चेफ आपको ग्याद करें मैंने आपको समझा दिया, जिस उप्शन से करो तो मतलब बैतर 45 और 18 में स्चेफ जिसका इन सभी संख्या हूं में बाग जा रहे है बड़ी से बड़ी आठारा लेते है, 18 का बाग इसमें जा रहे है 45 में नहीं जा रहा है तो यह तो गड़त हो गया इससे 30 कोंड से 9 9 में बैतर में 9 का बाग जा रहा है 45 में जा रहा है और 18 में जा रहा है तो इस परकार इस कांचर की ना रहेगा 9 पहला उप्सन राइट है समझ गए अगले कुछन के अपन बात करते हैं 43 में क्या पूछा दोस्तों यह लो यह टोपिक भी मैंने आपको सुबही करवाया एक इसी काम को 12 दिन में और भी उसे 24 दिन में पूरा कर सकता है एक इतने दिन में कर रहा है 12 दिन में और भी कितने दिन में कर रहा है 24 दिन में यू वो 12 मोख to 12 इन में और भी कितने दिन में कर रहे है भी इस काम को 24 come और अब मैंने आपको क्या वच शना को किस्ठों के सबसे पहले L ghostu Q 2 exam tanh surge है का है、 LHM का अपन लें तो 12 हो 24 का गयर सबसे पहले दो का भाग देंगे तो छे बार जाएगर यहां आठ बार देंगे तो यहां तीन बार जाएगर यहां चार बार वापस दो का देंगे तो तीन और यहां दो वापस दो का देंगे और फिर तीन का देंगे गुणा गर लो तीन दुनी छे गुणा कर सकते हूं तीन दुन थीन आ जाएंगे और यहां जाएंगे अग्छ लोगार इन दोनों का जो एल से माईगा वो चोविस मतलब क्या हुआ कि यह दोनों मिलकर कितने सोभीस कारे कर सकते हैं उसी परकार 24 में 24 का देंगे तो एक बार जाएगा तो दोनों मिलकर एक दिन में कितना गर लेंगे दोनों मिलकर एक दिन में 3 कर लेंगे और दोनों को करना कितना 24 तो 24 में 3 का भाग देंगे तो कितने आजाएंगे तो कितने आपको पूरा कर लेंगे आठ दिन में पूराखर लेंगे समें अपसे क्या पूचा है सबसे बड़ी भिन आपको पूचए हैं civसे बही है तो दे रखे विन आपको दो बटा साथ , आगे एक बटा तीन आगे पांच बटा च्हेए अर आगे तीन बटा चस्क। इसको अलगले को गुन्गार की अपन कर सकतेैं भाग जो यह पर अपन कर सकते आपको यह आपके पास चार मेरे चारो सेमि-final में, इनमेंसे फाइनल में एक तीम हमें निकालें तो वजर गुणा कर लो सबसे बड़ी पूचिया है, समझ ना तरीका समझा रहा हूँ इसको इससे गुनागरो तो गिनाएगा झा चाहरा और इसको इससे गुनागरेंगे तो साथ हमें बड़ी पूची है, कोशेप से तीम जीत कएगी दोस्तो है, एक बटतती है इनको गुनागरो 5, 20, 6, 18, हमें बड़ी पूछे तो कौन से आई दोस्तों 5, 6, अब ये दो टीम हो गई, इनको भी कर लो 6, 6 दोस्तों 5, 15, बड़ी कौन से आई दोस्तों 5, 6, तो इस क्यूशन में सबसे बड़ी बिन किन्या है गी 5, 6, तरीका अच्छे से समझ लेना और इस तो देखना नेक्स्त क्यूशन आपकी स्क्रीन पर आ चूका दोस्तों ये लो, नेक्स्त क्यूशन कंबर 45 आपकी स्क्रीन पर आगए, समझना इसको अच्छे से और फिर इसका अंशर बताना तो रिता और उसकी माकी उमर का नुपाद जो आपको दे रख है तीन क्या कहना चाहरा है कि इनकी आयू का जो ratio दे रखा वो 3.11 और इनकी आयू का जो अंतर दे रखा वो 24 है मतलब 24 इन दोनों की आयू के बीच का अंतर है तो 3 और 11 में अंतर कितने का दोस्तो 8 है कितनी बार तीन बार तीन से कुना करो तीन तीया 9 जा दोस्तों तीन को 11 से करें गारतिया 33 अब हमें पूचिए ये वरतमान की उमर आये दोनों की हमें कब की पूचिया तीन साल बाद रिता की उमर पूचिया तो दोस्तों आज रिता 9 साल की है तो तीन साल बाद में कितनी साल साल के होगी बोलो तीन साल बाद में 12 कि तीन साल बाद में 12 साल के औह犁 हो तो इसका आंसर 12 ऊप् simulator है यह क्षैंक हुआ